आपका स्वागत है आज मैं एक बहुत ही खुबसुरा सा डिजाइन लाएं हूँ जिसे आप किसी भी लेडिस प्रोजेक्ट में अपलाई कर सकते हैं इसे बनाने के लिए और की संख्या में फंदे चाहिए तो मैंने सलाई में 15 फंदे डाले हुए है तो बर्डर बनाने के बाद ये डिजाइन का पहला लाइन है पहला फंदा स्लिप कर लेंगे या सीधा बनेंगे फिर उन अपनी और करेंगे और दो फंदो को एक साथ लेंगे और जाली देते हुए एक सीधा फंदा बना लेंगे उन अपनी ओर करना है दो फंदो को एक साथ है जाले देटे हुए दोणों फंदो को सीधा बूर लेना इसी तरह करते हुए अले से फंदे बूर लेंगे तो उन अपनी और करके और दो फंदो को एक साथ लेते हुए सीधा बुनते हुए पहली लाइन कम्प्लीट कर ली गई है अब ये डिजाइन का दूसरा लाइन है और रॉंग साइड तो सभी फंदे हम सीधा बुनेंगे दूसरी लाइन में सभी फंदे सीधे बुने जा चुके हैं डिजाइन का तीसरा लाइन और सामने से दो फंदा हम सीधा बुनेंगे दो फंदा सीधा बुनने के बाद उन अपनी और करेंगे और दो फंदो को एक साथ लेंगे और जाली देते हुए दो का एक करेंगे सीधा बनते हुए उन अपनी और करेंगे दो फंदो को एक साथ सीधा बनेंगे जाली देते हुए दो का एक कर लिया उन अपनी और करेंगे दो फंदो को एक साथ लेंगे और जाली देते हुए दो का एक कर लेंगे इसी तरह करते पूरी लाइन कंप्लीट कर ली जाएगे लास्ट में एक फंदा आएगा तो उसे हम सीधा बढ़नेंगे और फोर्थ रो में सबी फंदे सीधे रॉंग साइट से सबी फंदे सीधे बुन दिये जाएगे फिफ्थ रो और फ्रंट साइट एक फंदा सीधा बुनेंगे फिर उन अपनी और करेंगे दो फंदो को एक साथ लेंगे और जाली देते हुए सीधा बना लेंगे यानि हम अपने पहले लाइन को दोराएंगे दो दो फंदो को लेते जाएंगे और जाली देते हुए दो का एक करेंगे सीधा बनते हुए और हर रांग साइड में सभी फंदे सीधे बुनेंगे रांग साइड से सभी फंदे सीधे बुनेंगे सेवन्थ रो और फ्रंट साइड अब दो फंदे हम सीधा बुनेंगे उसके बाद उन अपनी ओर करेंगे और जाली देते हुए सीधा बनेंगे पहली लाइन में हम एक फंदा कर रहे हैं एक फंदा सीधा बुन रहे हैं उसके बाद उन अपनी ओर करके और दो दो फंदो को लेते जा रहे हैं और सीधा बुनते जा रहा है हर बार दो फंदो को एक साथ लेकर सीधा बुनने से पहले हम उनको अपनी और कर ले रहा है हर बार दो फंदो को एक साथ लेकर सीधा बुनने से पहले हम उनको अपनी तरफ कर ले रहा है यानि हमें बुनने से पहले हवेशा जाली देना है और लास्ट बंदा सीधा और रॉंग साइट से सभी फंदे सीधे सिधा सीधा ही बुन रहा है फ्रन्ट से और बैक साइड से सिधा सिधा ही बुन रहा है अब फिर एक फंदा सीधा और फिर उन अपनी और करेंगे और दो फंदे को एक साथ लेंगे और जाली देते हुए सीधा बनेंगे देखिए फ्रेंट्स हमेशा ये जाली वला फंदा जो है देखिए यहां जाली बना था ये जाली वला फंदा है तो जाली वला फंदा ही हमेशा उपर रहेगा यानि इसी में हम पहले स्लाइड आलेंगे और दूसरे फंदे में बाद में उन अपनी और करेंगे ये देखिए ये जाली वाला फंदा है तो पहले इसमें स्लाइड आलेंगे और उसके बाद दूसरे वाले फंदे में स्लाइड आलेंगे और दूनों को एक साथ लेते हुए एक सीधा फंदा बना लेंगे यह जाली वाला फंदा है पहले हम इसमें स्लाइड डालेंगे और फिर दूसरे वाले फंदे में स्लाइड डालेंगे और दुन्यों को एक साथ लेते हुए एक सीधा फंदा बनाएंगे इस बात का हमें हमेशा ध्यान रखना होगा रांग साइड से सभी फंदे सीधे देखिए फ्रेंट्स यहाँ पे ये वाला फंदा है जो उपर रहेगा या यूँकर ये वाला फंदा उपर रहेगा तो इन दो को साथ लेने से पहले हमें जाली देना होगा तो हम साइड में जाली ने देंगे इसलिए इन दोनों फंदो को हम सीधा बुन लेंगे पर फंदा स्लिप कर लिया अगला फंदा सीधा बुन अब देखिए उन अपनी ओर करेंगे ये देखिए ये इस वाले फंदे पर हमें डिजाइन बनाना है इन दोनों फंदों को हमें साथ लगना है और ये वाला फंदा जाली वाला फंदा है ये उपर रहेगा तो इसे बुढ़ने से पहले हम उनको अपनी ओर कर लेंगे और इन दोनों फंदों को एक साथ लेंगे और जाली देते हुए दो का एक कर लेंगे उन अपनी ओर करेंगे, देखें ये वाला फंदा, जाली वाला फंदा है, यानि ये फंदा ही उपर हैगा, तो दोनों फंदों को एक सार लेंगे, और जाली देते हुए सिधा, हमको हमेशा यही ध्यान देना है, कि यही फंदा उपर रहना चाहिए, पहले हम इसी फंदे में स्लाइड डालेंगे परना डिजाइन डिस्टरब हो जाएगा तो ये एक ही लाइन का डिजाइन है और दो फंदे का डिजाइन है देखिए उन अपनी और करेंगे और दो फंदे को एक साथ लेंगे और जाले देते हुए सीधा बना लेंगे इनही दो फंदों को हमें पूरी लाइन में दूराना है लास्ट में एक फंदा आएगा तो इसे हम सीधा बना लेंगे और वांग साइट से सभी फंदेствен नहीं तेयार है वांग साइट से ये एसा लग रहा है दोनों साइट से डिजाइन ये खोबसूरत है देखिए, यह front side है, और यह wrong side है देखिए, मैंने इसे इसमें बनाया हुआ है यह wrong side है, देखिए, यह बनाया हुआ है देखिए, मैंने साइड भी कितना खुबसूरत है और यह front side है और wrong side से देखिए एकी line का यह design है, और design आपके सामने है यदि आपको design अच्छा लगा हो, तो आप इसे अपने sweater में apply कीजिए इसे like कीजिए, चैनल को subscribe कीजिए डिजाइन को अपने दोस्तों में, अपने रिष्टेदारों में share कीजिए बेल आइकन ब्रस कीजिए, ताकि आने वाले वीडियो का notification आपको मिल सके वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवार